नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? मुझे पता है आप इन दिनों घर पे बैठे बहुत सारी तैयारियां कर रहे हो। इस क्रम में मैं लेकर आया हूं हमारे YouTube channel पर एक बार फिर साइंस की वो क्लास जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आने वाले दिनों में या सभी प्रकार की एग्ज़ामों में। अक्सर बच्चों को याद करने में दिक्कतें होती रहती हैं, तो ऐसा कुछ किया जाए जिसके द्वारा बच्चे हैं वो आसानी से उन चीज़ों को याद कर सकें। तो दोस्तों, मैं आज नया टॉपिक लेकर आया हूँ जिसका नाम है विटामिन। और विटामिन हर प्रकार की एग्ज़ाम में या हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है, जिसे हमारे शरीर को चलाने के लिए बहुत सारे प्रकार के विटामिन की आवश्यकता होती है। तो मैं देख रहा हूँ कि बच्चों को एक ऐसी ट्रिक बताई जाए जिससे सभी बच्चे हैं वो आसानी से इसे याद कर सकें। तो इसी क्रम में दोस्तों मैं लेकर आया हूँ विटामिन याद करने का एक ब्रह्मास्त्र लेकर आया हूँ। ये ब्रह्मास्त्र हम देखने से पहले हम विटामिन के बारे में सामान्य जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, जो विटामिन हैं उनके क्या क्या नाम हैं और उनके बारे में हम यहाँ पे क्रम से जानने वाले हैं। तो आप ज़रूर इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और ध्यान से, बड़े ध्यान से आपको देखना है। तो आइए हम शुरुआत करते हैं एक नए जोश के साथ। विटामिन ए, इसका रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। इससे रतौंधी रोग होता है और ये हरी पत्तेदार सब्जियां, गाजर आदि खाने से हमें प्राप्त हो जाता है। अगले विटामिन की हम बात करेंगे विटामिन B1, और इसका रासायनिक नाम होता है थायमिन, और इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है और ये खमीर और गाजर में पाया जाता है। अगला विटामिन है B3, जिसका रासायनिक नाम होता है नियासिन, और इसकी कमी से पेलेग्रा रोग होता है और ये अंकुरित गेहूं से हमें प्राप्त होता है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। विटामिन B9 और फोलिक एसिड इसका रासायनिक नाम है और एनीमिया इसकी कमी से होने वाला रोग है। ये हरी पत्तेदार सब्जियों में हमें मिलता है। विटामिन सी की बात करते हैं, इन दोनों ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। एस्कॉर्बिक अम्ल इसका रासायनिक नाम होता है, स्कर्वी रोग होता है इसे, और ये खट्टे रसदार फलों जैसे नींबू, संतरा में ये भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अगले विटामिन की बात करें हमें विटामिन डी, जो हमें मुफ्त में मिलता है। इसका वैज्ञानिक नाम है कैल्सीफेरोल या रासायनिक नाम कहें हम, और रिकेट्स इसका रोग है और सूर्य की किरणों से हमें ये प्राप्त होता है। ये सुबह की किरणों से हमें बहुत ज़्यादा प्राप्त होता है। अगले हम विटामिन की बात करें दोस्तों, विटामिन ई, और विटामिन ई का नाम है टेकोफेरोल या टोकोफेरोल, और इससे नपुंसकता नामक रोग हो जाता है।
अंकुरित अनाज खाने से इसे छुटकारा पाया जा सकता है। अगला विटामिन है दोस्तों विटामिन के। आप इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, विटामिन के। और इसका जो रासायनिक नाम है दोस्तों ये है फिलोक्विनोन, फिलोक्विनोन है। इससे रक्त का थक्का नहीं बनता है, इसकी कमी हो जाए तो। और ये हरी पत्तेदार सब्जियां खाने से प्राप्त हो जाता है। तो दोस्तों आपको ये कैसे लग रहे हैं विटामिन का ब्रह्मास्त्र, यानी याद करने का ब्रह्मास्त्र सूत्र यहाँ पे या मंत्र हम कहें वो आपको यहाँ पे प्राप्त होने वाला है। तो आप बड़े ही ध्यान से देखें, समझें और हमेशा आप याद रखेंगे, कभी नहीं भूलेंगे। देखिए, विटामिन खाकर रटता था एक टॉपर फेल हो गयो। कैसे? देखिए, रटता से होगा रेटिनॉल, रटता से होगा रेटिनॉल यानी विटामिन ए। था, रटता था यानी थायमिन यानी विटामिन बी। ए यानी होता है ए एस्कॉर्बिक यानी विटामिन सी की हम बात करते हैं। इसके बाद में है कै यानी कैल्सीफेरोल यानी vitamin D, vitamin D. Topper का मतलब है टोकोफेरोल यानी विटामिन ई। दोस्तों बहुत अच्छा लग रहा होगा आपको। फेल से देखिए फिलोक्विनोन यानी विटामिन के। तो दोस्तों ये था हमारा ब्रह्मास्त्र। अब देखिए मैंने इसको एक साथ लिखने का प्रयास किया है। विटामिन खाकर रटता था एक टॉपर फेल हो गया। रटता से होता है रेटिनॉल, था से थायमिन, ए से एस्कॉर्बिक अम्ल, कैसे कैल्सीफेरोल, टॉपर से टोकोफेरोल और फेल से क्विनोन। तो आपको बहुत अच्छा लगा होगा दोस्तों। इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।